यूगाइस कांट इमाजिन एक टाइम था 90's का वीडियो एडिटिंग सौफ़वेर प्रेमियर प्रो कुछ ऐसा दिखता था और तब इसका नाम भी प्रेमियर प्रो नहीं रिल्स टाइम हुआ करता था वीडियो एडिटिंग के नाम पर हमारे पास कट पेस्ट और कुछ लिमिटेट से ट्रांजिशन्स हुआ करते तो आप समझी सकते हो उस दोर में वीडियो एडिटर्स को पता नहीं कितनी महनत और कितना टाइम लगाना पड़ता होगा एक मूवी या वीडियो को एडिट करने वाला हूँ जिससे आपकी वीडियो एडिटिंग सूपर एजी एंड सूपर फास्ट हो जाएगी तो लेट्स बिगिन वित आफ फॉर्स्ट एई टूल सीन एडिटिक्शन आ नो यूट्यूब में काफी लोगोंने शॉट्स के चैनल बनाए हुए हैं जिसमें वो पॉड्क पास्ट एपिसोड के क्लिप्स या किसी प्री एडिटेड वीडियो पर वर्क करते हैं तो एडिट करते हैं वक्त उनको मैनुवली कट्स डूणने पड़ते हैं और विच इस वेरी ताइम कंजूमिंग तो यूज दिस टूल आंद इस मेथर्स सलेक्ट यूर क्लिप देन र Aoto Reframe sequence आपके पास एक वीडियो है जो कि Landbefore फार्माट वे और आपको उसको चैंच करना है रील्स एर शाट के फार्माट में अट उसका स्क्रीन साइज đ आपको चेंच करना है तो आप क्या गरोगे यू सीक्वेंस बनाउगे और बार-बार सब्जेक्स की पॉजिचन फ्रेम में लाते रहोगे I mean यह कितना hard work and time consuming process है but अब इसके लिए भी एक AI tool है auto reframe sequence जो कि आपके subject को automatically frame के अंदर adjust करता रहेगा AI की मदद से track करके and यह काम कुछ seconds में ही हो जाएगा go to sequence then sequence settings change the frame size to 1080 by 1920 and hit okay then go to effects panel और search करो auto reframe then drag this preset to your clip then go to effects control panel and hit analyze with default settings on and it is done quick and easy coming to the next auto transcribe अब वो टाइम गया जब आपको बैट के लंबे-लंबे subtitles लिखने पड़ते थे अपने podcast videos के लिए Premiere में आप एक AI tool auto transcribe का use कर सकते हो subtitles generate करने के लिए go to text panel click transcribe sequence अपनी preferred language select करो since I want it in Hindi तो I'll select Hindi then click transcribe after couple of seconds आपके सामने ये text का panel आ जाएगा जिसमें आप spelling चेकर सकते हो and after that click create captions and then hit create so यहाँ एक new layer बन गई है which is our subtitles layer and you can check the results coming to the audio part Premiere Pro में audio के लिए भी कुछ AI tools add हो है the remix tool so आपके साथ भी ऐसा हुआ होगा जब आपके video के length आपके audio के length से जाधा बढ़ी होगी and then आपको वो gap fill करने के लिए manual audio को cut करके crossfade match करवाना पड़ता था तो Premiere Pro में अब इसका solution आ गया है so यह AI tool use करके आप audio की length जितना मर्जी stretch या compress कर सकते हो let me show you how on the left corner click on this icon and select remix tool इसके बाद आप अपने audio layer को stretch या compress कुछ भी कर सकते हो AI will take couple of seconds and will give you some magical result even आप इसमें customizations भी कर सकते हो sequence और variations के settings change करके so the last one audio enhancement tool so assume करो कभी आपने video record करी and गलती से आपका mic setup off रह गया क्या कुछ glitch आनी की हो जैसे आपका audio record नहीं हो पाया तब आप totally depend करोंगे अपने camera के audio recordings पर and you guys know audio कुछ ऐसा sound करता है so अब आपके बेकार audio को भी ठीक करने का solution है Adobe podcast आपको Adobe की इस website पर जाके login कर लेना है and then अपना audio यहां पर drop कर देना है after that AI will process the audio and then you can download the audio so here is the before and after result basically यह AI tool आपके खराब से खराब audio को टीक कर सकता है and यह feature आपको Premiere Pro के better version में भी मिल जाएगा और maybe अगर आप इस वीडियो के publish होने के कुछ महीनों को बाद इसको देख रहे हो तो maybe यह इसके main version में भी आ चुका होगा so that's it guys thanks a lot for watching the video अगर ऐसे ही और वीडियो चाहिए वीडियो एडिटिंग से related तो मेरे चैनल पर बागी वीडियो को भी चेक आउट कर सकते हो also चैनल को subscribe करो वीडियो को like करो share it with your editor friends and I'll see you in my next video बाई